उत्तर प्रदेश के बहराइच में भीडियों और वन विभाग के बीच लुका छिपी का खेल खेला जा रहा है वन विभाग के तरफ से दी गई शनिवार की डेडलाइन के बावजूद भी बचे हुए दो भीडियों को पकड़ा नहीं जा सका जिससे यहां के लोग अभी भी देहशत के साए में जीने को मजबूर हैं क्योंकि 35 गाओं में खुनी खेल खेलने के बाद भीडियों ने अपने हमले का दाइरा बढ़ा दिया है अब 50 गाओं के 80,000 आबादी इन आदम खुरों के हमले की जद में आ चुकी है बागी बचे दो भेडियों में से एक लंगरा है जिसके ज्यादा आकरामक होने की बात कही जा रही है इससे ग्रामीनों में देहशत बढ़ गई है बताया ये भी जा रहा है कि खैरी घार्थाना क्षेतर के मटोरा कला में एक भेडिया देखा गया लेकिन ग्रामीनों के शोर मचा देने पर भेडिया खेतों के रास्ते फरार हो गया दो भेडियों को ट्रेस किया गया था जाल भी लगाये गये थे हांका भी हुआ था लेकिन किसी कारण से निकल गये वन विभाग के तरफ से कोई कमी है? अब बन विभाग तो बन जीओ को पकड़ने की एक प्रिक्रिया है बन विभाग अपनी चाला की दिखाता है भेडिया अपनी चाला की दो दिन पहले वन विभाग ने एक आदम खोर भेडिये को पकड़ा था दो और भेडियों के मौजूदगी की बात सामने आई थी मुख्य वन संरक्षक ने तो शनिवार तक बागी बचे भेडियों को पकड़ लिये जाने का दावा किया था लेकिन इन भेडियों को पकड़ा नहीं जा सका बहुती सिंसेरिटी के साथ प्रयास किया जा रहा है और चूब यहां की भॉगॉलिक स्थिती ऐसी है कि गन्यकी फसल है जो उची है उची उची घास भी है बीच में पानी की धाराएं भी है धान की फसल भी है और ये जानवर आकार में बहुत बड़ा नहीं होता है आसानी से छुप जाता है पानी में तैर के भी निकल जाता है और कहा जाता है कि थोड़ा सा चालाग भी होता है तो इसमें छुप जाता आसानी से वन विभाग का कहना है कि भेडियों को यहां के भगौरिक हालात का फाइदा मिल रहा है लेकिन अब उन्हें पकड़ने के लिए नई रानीती अपनाई जा रही है पूरे इलाके की कॉम्बिंग के जरिये भेडिये के मुव्मेंट को ट्रैक किया जा रहा है वन विभाग की 25 टी में राद दिन गर्ष्ट कर रही है प्रभावित गाओं के लोग भी खूनी भेडियों से परिवार को बचाने के लिए दिन राद सुरक्षा की उपाई कर रही है वन विभाग भी ग्रामीनों को सुरक्षित रहने के लिए लगातार हिदायती दे रहा है खुंखार जंगली जानवरों के पग मांक्स को पहचानने वाले पोस्टर चस्पा किये जा रही है लेकिन इस पर्ची में वन विभाग की लापरवाही सामने आ रही है किसी भी पर्ची में भेडिये के पंजों का जिक्र नहीं है अब जरा एक बार इस पर्चे को देखिए इस पर्चे को देखिए यहां पर इस पर्चे को आप देखिए इस पर्चे में आपको टाइगर नजर आ रहा है इसमें आपको तेंदुवा नजर आ रहा है कि बाग का पंजा कैसा है तेंदुय का पंजा कैसा है लकडबग्य का पंजा कैसा है इसमें आपको नजर आ रहा है सूनकत्ता का पंजा कैसा है गीदर का लेकिन जिसका पहचानना चाहिए उसी का गायब है जानकारों का कहना है कि हमले कर रहे भेडियों के ग्रूप में से जब तक ट्रैपिंग कैमरे से मुख्या की पहचान कर उसे पकड़ नहीं लिया जाता हमले जारी रहेंगे फिलहाल वन विभाग की बदली रणनीती के बाद उम्मीद की जा रही है कि अगले कुछ घंटों में फाइनल सर्च ऑपरेशन के साथ भेडियों की लुकाचिपी बंद हो जाएगी ग्रामीर अभी भी डर में है जो बहराईच के आसपास के पचास गाउं है वहाँ अभी भी खत्रा बरकरार है और वन विभाग की टीम तमाम DFO मेहनत कर रहे हैं इसमें कोई दोराय वाली बात नहीं है लेकिन कब वो दो भेडिये पकड़े जाएंगे जो यहाँ पर कई बरकरार है और इन सवालों का जवाब अभी तक वन विभाग नहीं दे पा रहा है